Helo Frinds Welcome, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, क्या आप भी glitch video editor application की मदद से अपने बैकग्राउंड को ब्लर करना चाहते हैं और आप सभी को नहीं पता है आप कैसे कर सकते हैं, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूं glitch video editor application की मदद से अपने बैकग्राउंड को कैसे रिमूव या ब्लर कर सकते हैं। इसके पहले मैंने एक और वीडियो बनाया था glitch video editor application के ऊपर, उसमें मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे कि आप, आप glitch video editor application की मदद से किस तरीके से बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हैं। तो आपको कोई टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग यही जानने वाले हैं। आज का ये वीडियो पूरा एंड तक देख लेते हैं, जिससे कि आपको सारा कुछ समझ में आ सके। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, हम लोग आ चुके हैं मोबाइल स्क्रीन पर। यहाँ आने के बाद देखिए मैंने glitch video editor application को ओपन कर लिया है। यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाता है। देखिए अब हमें वीडियो एडिट करना है तो मैं एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ से मैं कोई भी एक वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये करने के बाद आपको इस साइड क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप अपनी वीडियो को एडिट कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ आने के बाद आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। और इसके पहले मैंने glitch video editor application के ऊपर एक कंप्लीट वीडियो बना रखा है। अगर आपको देखना है तो आपको I card या डिस्क्रिप्शन में वीडियो मिल जाएगी, आप जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए हम लोग को बात करनी है बैकग्राउंड की, तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है बैकग्राउंड का, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको फिर से कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे ब्लर है, कलर है, ग्रेडियंट्स है और पैटर्न का। तो आप यहाँ से देखिए ब्लर वाले ऑप्शन पर जाते हैं तो आपको कुछ इस तरीके से अपनी वीडियो को ब्लर करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लेकिन फ्रेंड्स, इसमें एक प्रॉब्लम है कि आप अपनी वीडियो को जूम आउट करने के बाद अपने बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हैं, लेकिन जो आपके रियल बैकग्राउंड में कोई भी बैकग्राउंड है तो उसे आप ब्लर नहीं कर सकते हैं। आपको देखिए कलर जो भी लगाना है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके पहले फ्रेंड्स कोई फ्रेंड्स ने मुझे कमेंट किया था, इसलिए मैं एक वीडियो बना के आप सभी को बता रहा हूँ कि आप अपनी वीडियो का बैकग्राउंड इस एप्लीकेशन की मदद से बिल्कुल भी रिमूव नहीं कर सकते हैं। आपको अगर अपनी वीडियो का बैकग्राउंड करना है तो इसके पहले भी मैंने और वीडियोस बना रखी हैं, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो जाकर आप देख सकते हैं।
ब्लर कर
तो फ्रेंड्स, आप अपनी वीडियो को कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ करने के बाद राइट के निशान पर करेंगे और आप अपनी वीडियो को इस तरीके से यहाँ एडिट कर सकते हैं। और इसके पहले मैंने कंप्लीट वीडियो में सारा कुछ बता दिया था। और अगर आपको इस एप्लीकेशन का वाटरमार्क रिमूव करना है तो वो वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी, तो जाकर आप देख सकते हैं। तो मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। यहाँ पर जाकर आप अपनी वीडियो को नेक्स्ट करके और अपनी वीडियो को सेव कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका जो वीडियो है वो कंप्लीट यहाँ पर सेव हो चुका है। इस तरीके से आप अपनी वीडियोस को सेव करके गैलरी में ले जा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो देखने के बाद आप सभी को पता लग गया होगा कि आप glitch video editor application की मदद से अपने बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। इसके पहले आप सभी को ये पता नहीं था या पता था तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को Like कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर दीजिए, क्योंकि यार आप सभी के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।